Hello dear student, good morning. आप सभी अच्छे होंगे और अपना ध्यान रखेंगे, साथ ही साथ अपनी स्टडी कंटिन्यू करेंगे। <clears throat> आप जानते हैं कि आपका सिलेबस लगभग पूरा हो गया है, केवल दो यूनिट आपकी बची हुई हैं, biomolecule and haloalkane and haloarene. तो हम शुरू कर रहे हैं बायोमोलिक्यूल यानी कि जैव अणु। जनरली जैसे नाम से पता चल रहा है बायोमोलिक्यूल यानी कि जैव अणु, या ये बायोकेमिस्ट्री का ही एक पार्ट है। केमिस्ट्री में जो बायोलॉजी से रिलेटेड चीज़ें हैं आपकी carbohydrate, protein, vitamin, DNA, RNA, इनकी केमिस्ट्री का अध्ययन बायोमोलिक्यूल के अंतर्गत किया जाता है। तो हम समझने की कोशिश करेंगे। इसमें हम carbohydrate के बारे में पढ़ेंगे, glucose के बारे में पढ़ेंगे, उनकी केमिकल प्रॉपर्टीज के बारे में पढ़ेंगे। शायद प्रोटीन और विटामिन आपका थर्टी परसेंट सिलेबस में लेस हो गया है, तो जो चीज़ें होंगी उन पे हम बात करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं carbohydrate के बारे में। जैसा कि आपको नाम से ही पता चल रहा है, carbon plus hydrogen plus oxygen से बने कंपाउंड या ऑर्गेनिक कंपाउंड्स को ही हम carbohydrate कहते हैं। फॉर एग्जांपल आपका glucose हो गया C six H twelve O six, उसी प्रकार फ्रक्टोज हो गया, उसी प्रकार आपका सुक्रोज हो जाता है C twelve H twenty two O eleven. तो ये carbohydrate के जनरल एग्जाम्पल हैं। और carbohydrate का general formula C X H two O का होल वाई होता है, या आप ऐसा भी कह सकते हैं कि C N H two O का होल एन होता है, जहाँ पे N equal to one two three dot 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 आप रख सकते हैं। तो इन्हें कार्बन के हाइड्रेट के रूप में माना जाता है, इसलिए इनको हम carbohydrate कहते हैं। Carbohydrate आपके ध्रुवण घूर्णक यौगिक होते हैं, यानी कि ये रोटेटरी पोलराइजेशन करते हैं और पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड अथवा कीटोन होते हैं, या उन यौगिकों की तरह इनको परिभाषित किया जा सकता है जो जल अपघटन के बाद glucose की छोटी-छोटी इकाइयां देते हैं या मोनोसेकेराइड देते हैं। आगे हम बात करेंगे। यहाँ पे वर्ड आया है कि carbohydrate को ध्रुवण घूर्णक पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड अथवा कीटोन अथवा उन यौगिकों की तरह परिभाषित किया जाता है जो जल अपघटन के बाद इस प्रकार की इकाइयां देते हैं, यानी कि जिनमें सी एच ओ ग्रुप होता है, फंक्शनल ग्रुप, और ये एल्डिहाइड का ग्रुप है। यदि हम इसको C double bond O H के रूप में लिख दें तो यहाँ पे हमें कीटोन भी प्राप्त होता है। ये एल्डिहाइड की स्ट्रक्चर, एल्डिहाइड का फंक्शनल ग्रुप है और ये इसकी स्ट्रक्चर है। तो इनको हम एल्डिहाइड अथवा ketone C double bond O group, carbonyl group के पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड व कीटोनों के रूप में इन्हों, इनको हम डिफाइन कर सकते हैं। आगे हम बात करें कार्बोहाइड्रेट को सैकेराइड भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि सैकेराइड ग्रीक वर्ड सैकेरॉन से मिलकर बना है, जिसका मीनिंग होता है शुगर, यानी कि जो मीठे होते हैं, जो स्वाद में मीठे होते हैं वो सैकरॉन या सैकेराइड कहलाते हैं। अब हम बात करेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेटों का वर्गीकरण। कार्बोहाइड्रेटों को जल अपघटन के व्यवहार पर, यानी कि जैसे हम C twelve H twenty two O eleven यानी कि सुक्रोज को तोड़ते हैं तो glucose और फ्रक्टोज के रूप में टूट जाता है उसका जल अपघटन करने पर। तो जल अपघटन की इकाइयों के आधार पर कार्बोहाइड्रेट को मोनोसेकेराइड, ओलिगोसेकेराइड और पॉलीसेकेराइड के रूप में बांटा गया है। मोनोसेकेराइड में आपके glucose और फ्रक्टोज आ जाते हैं, यानी कि वे carbohydrates जिसको पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड अथवा कीटोन के और अधिक जल सरल यौगिकों में जल अपघटित नहीं किया जा सकता है, यानी कि glucose और फ्रक्टोज को आप और अधिक नहीं तोड़ सकते हैं, तो ये क्या कहलाएंगे? मोनोसेकेराइड। और अभी तक मोनोसेकेराइड की 20 यूनिट्स हमें पता है। ओलिगोसेकेराइड, वे ओलिगोसेकेराइड यानी कि वे कार्बोहाइड्रेट जिनके जल अपघटन से मोनोसेकेराइड की दो से लगभग दस इकाइयां हमें प्राप्त होती हैं, तो वो ओलिगोसेकेराइड कहलाता है। जैसे आपको पता है sucrose C twelve H twenty two O eleven का जब आप जल अपघटन करते हैं तो हमें glucose और फ्रक्टोज प्राप्त होते हैं, यानी कि दो यूनिट प्राप्त होती हैं, तो ये आपका क्या कहलाएगा? ओलिगोसेकेराइड। पॉलीसेकेराइड वे कार्बोहाइड्रेट जिनके जल अपघटन से अत्यधिक संख्या में मोनोसेकेराइड की इकाइयां प्राप्त होती हैं, तो वो आपका स्टार्च, सेलुलोज, ग्लाइकोजन, गोंद। जैसे स्टार्च का फॉर्मूला होता है आपका C six H ten O five का होल एन, और जहां पे एन आ गया तो एन मीन्स पॉली, तो इस प्रकार से क्या कहलाते हैं आपके पॉलीसेकेराइड कहलाते हैं। आगे हम बात करते हैं ओलिगोसेकेराइड। अब यहाँ पर मोनोसेकेराइड की संख्या के आधार पर, जैसे हमने मोनोसेकेराइड पढ़ा glucose और फ्रक्टोज, इसके आधार पर ओलिगोसेकेराइड को तीन भागों में बांटा गया है, डाइसेकेराइड, ट्राइसेकेराइड और टेट्रासेकेराइड, जिनकी दो इकाइयां प्राप्त होंगी डाई, तीन इकाइयां प्राप्त होंगी ट्राई, चार इकाइयां प्राप्त होंगी ट्रेटा। तो ये आपके डाइसेकेराइड, ट्राइसेकेराइड और टेट्रासेकेराइड कहलाते हैं। जैसे सुक्रोज का जल अपघटन करने पर हमें क्या प्राप्त होती है? Glucose और फ्रक्टोज। उसी प्रकार माल्टोज का फॉर्मूला भी यही होता है, C twelve H twenty two O eleven, इसके जल अपघटन से भी हमें glucose और फ्रक्टोज प्राप्त होती है। तो ये सुक्रोज और माल्टोज क्या है आपकी? डाइसेकेराइड है, जबकि glucose और फ्रक्टोज आपकी क्या है? मोनोसेकेराइड। पॉलीसेकेराइड स्वाद में मीठे नहीं होते हैं अथवा इन्हें नॉन शुगर कहा जाता है। जैसे आप जानते हैं स्टार्च, सेलुलोज जो लकड़ी का बुरादा है या गोंद है, ये क्या होते हैं? नॉन शुगर होते हैं।
अब हम बात करते हैं कार्बोहाइड्रेट को शुगर के आधार पर कैसे बांटा गया है। तो एक आपकी होती है अपचायी शर्करा रिड्यूसिंग और एक अनअपचायी नॉन रिड्यूसिंग शुगर। तो उन सभी कार्बोहाइड्रेट को जो Fehling solution C U two O और Tollens reagent A G two O, यह आपने एल्डिहाइड और कीटोन में पढ़ रखा है, को रिड्यूस कर देते हैं, वे अपचायी शर्करा कहलाते हैं। सभी मोनोसेकेराइड चाहे वो एल्डोज हो अथवा कीटोज, यानी कि जिनमें एल्डिहाइड ग्रुप हो या कीटोनिक ग्रुप हो, अपचायी शर्करा होती है। यदि शर्करा में ये प्रकार्यात्मक समूह युक्त हो तो अपचायी शर्करा कहलाती है, जैसे माल्टोज और lactose, C H O, C twelve H twenty two O eleven. उसके अलावा अनअपचायी शर्करा यदि डाइसैकेराइडों में, यानी कि डाइसैकेराइड बोलने का मतलब है जैसे आपका सुक्रोज हो गया या माल्टोज हो गया, में मोनोसेकेराइडों के अपचायी समूह जैसे एल्डिहाइड और कीटोन बॉन्डेड होते हैं तो वे क्या कहलाती है आपकी अनअपचायी शर्करा कहलाती है। तो ये पूछा जा सकता है आपको एक नंबर में, अनअपचायी शर्करा का एग्जाम्पल आपका सुक्रोज हो जाता है और अपचायी शर्करा का एग्जाम्पल आपका माल्टोज या लैक्टोज होगा। नेक्स्ट बात करते हैं glucose. तो glucose सभी जानते हैं प्रकृति में मुक्त अथवा संयुक्त अवस्था में मिलता है। मीठे फलों, फलों का जो मीठे स्वाद का कारण है फ्रूट शुगर फ्रक्टोज कहलाती है, या शहद में उपस्थित होता है। पके हुए अंगूर में भी बहुत अधिक मात्रा में क्या पाया जाता है, glucose पाया जाता है। मैं यहाँ पर आपको methods of preparation of glucose पूछी जाती है। तो इसको बनाने की पहली मेथड है इन्वर्टेज शुगर से। तो यहाँ पे सुक्रोज का जल जल अपघटन करते हैं एसिडिक मीडियम में, तो हमें glucose और फ्रक्टोज प्राप्त होती है। नेक्स्ट है आपका स्टार्च से। स्टार्च से कैसे आप प्राप्त कर सकते हैं, तो औद्योगिक स्तर पर glucose को स्टार्च के इंडस्ट्रियल लेवल पर स्टार्च के जल अपघटन से हम glucose को प्राप्त करते हैं। तो स्टार्च अथवा cellulose C C six H ten O five का होल एन, ये क्या है, एक पॉलीसेकेराइड है। एन मोल वाटर के लिए एसिडिक मीडियम में तीन सौ तिरानवे केल्विन पर और दो से तीन वायुमंडलीय दाब पर, तो हमें N C six H twelve O six प्राप्त होती है, यानी कि glucose प्राप्त होती है। तो स्टार्च से भी हम क्या बना सकते हैं, glucose बना सकते हैं। अब हम बात करते हैं structure of glucose. C H O, C H O H का होल फोर और C H two O H, यानी कि यहाँ पर यदि आप कार्बन की नंबर को गिने, हाइड्रोजन की नंबर को गिने और ऑक्सीजन की नंबर को गिनेंगे तो आपको मॉलिक्यूलर फार्मूला प्राप्त होगा C six H twelve O six. और ये इसका क्या है, स्ट्रक्चर फार्मूला है C H O, C H O H का होल फोर और C H two O H. आगे हम बात करते हैं अब glucose की Chemical reaction के बारे में क्या होता है जब glucose, ऐसे भी पूछा जा सकता है, क्या होता है जब glucose की अभिक्रिया हाइड्रोजन आयोडाइड के साथ की जाती है या glucose को हाइड्रोजन आयोडाइड के साथ गर्म किया जाता है तो हमें नॉर्मल हेक्सेन प्राप्त होती है। ये सिंपल सा है, C S three, C S two, C S two जैसे हेक्सेन होता है आपका, छह कार्बन होंगे। नेक्स्ट, उसी प्रकार हाइड्रोक्सिल अमीन के साथ, तो हाइड्रोक्सिल अमीन हम विभिन्न जगह हमने चैप्टर में पढ़ा N H two O H, तो वही glucose का ये स्ट्रक्चर फॉर्मूला है। N H two O H के साथ जब रिएक्ट करता है तो एन एच ओ एच के रूप में टूट जाती है, तो यहाँ पे C S double bond N O H जुड़ जाती है, बाकी सेम वही रहेगा, सी एच ओ एच का होल फोर और C H two O H, इसको हम क्या बोलते हैं, ऑक्सीम बोलते हैं। जैसे आपने इसकी अभिक्रियाएं एल्डिहाइड और कीटोन में भी पढ़ी हैं और अल्कोहल में भी पढ़ी हैं आपने। नेक्स्ट है आपका हाइड्रोजन साइनाइड के साथ अभिक्रिया। तो जब glucose, ये glucose का स्ट्रक्चर फॉर्मूला है, एच सी एन के साथ रिएक्ट करती है तो यहाँ पर की जो सी एच ओ है वो इस एच के साथ ओ एच के रूप में बदल टूट जाती है और ये सी एच किसके साथ जुड़ जाती है, सी एन के साथ। तो वही हुआ, सी एच सी एन से जुड़ गई और ये ओ एच बना लिया इन्होंने, बाकी एज it is रहा, सी एच एच का होल फोर और C H two O H, इसको हम बोलते हैं साइनोहाइड्रिन। नेक्स्ट, ब्रोमीन वाटर के साथ, ब्रोमीन वाटर के साथ जब हम glucose की अभिक्रिया करते हैं तो हमें ग्लूकोनिक एसिड प्राप्त हो जाती है। आपने ब्रोमीन वाटर की रिएक्शन बहुत जगह पढ़ी है, जैसे हमने वहाँ पे फिनॉल की रिएक्शन से क्या होता है, ब्रोमीन वाटर के साथ करते हैं, बहुत सारी रिएक्शन है हमने पढ़ी थी। तो यहाँ पर एल्डिहाइड, बेंजल्डिहाइड की भी करते हैं तो आप बेंजोइक अम्ल प्राप्त हो जाएगा आपको। तो ये क्या है आपका एल्डिहाइड, यानी कि glucose है, बी आर टू वाटर के साथ करते हैं तो यहाँ पे आपका ये अल्कोहल, ये एल्डिहाइड ग्रुप किसमें बदल जाता है, अल्कोहलिक ग्रुप में, बाकी सेम एज it is रहेगा। सी एच एच का whole four, C H two O H, यहाँ पे एसिड, एसिड वाला फंक्शनल ग्रुप आ गया है तो इसको हम क्या बोल देते हैं, ग्लूकोनिक एसिड। यानी कि क्या होता है जब glucose ब्रोमीन वाटर के साथ रिएक्ट करती है तो क्या प्राप्त होती है, ग्लूकोनिक एसिड। ये आपको पूछा जा सकता है एग्जाम। नेक्स्ट बात करते हैं उसी प्रकार एसिटिक एनहाइड्राइड के साथ रिएक्शन, तो सेम glucose का structure formula, acetic anhydride R C O O का होल ट्वाइस ओ, तो यहाँ पर ये इस प्रकार से टूट जाएगा सी एच ओ और ये सी एच एच का whole four C H O टूटा यहाँ पे और C double bond O C H three, क्योंकि C H three C O का होल ट्वाइस ओ के साथ रिएक्ट कर रहे हैं हम, तो यहाँ पे सी एच थ्री ग्रुप आएगा क्योंकि दो सी एच थ्री हैं, एक सी एच थ्री ग्रुप नीचे आएगा, सी ओ भी है तो एक सी ओ यहाँ आएगा, एक सी ओ यहाँ आएगा, तो इसको हम बोलते हैं glucose पेंटा एसिटेट। आप टोटल कार्बन गिन लेंगे तो आपको पाँच कार्बन होंगे, तो इसलिए इसका नाम क्या है, glucose पेंटा एसिटेट। नेक्स्ट हम बात करते हैं नाइट्रिक एसिड द्वारा ऑक्सीडेशन। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एच एन ओ थ्री के साथ जैसे वहाँ पे फिनॉल की रिएक्शन करते थे आप तो टू फोर सिक्स ट्राइनाइट्रोफिनॉल प्राप्त होता था, और उसी प्रकार आपको पिक्रिक एसिड के लिए भी आपने पढ़ी है T N T, T N P. तो यहाँ पे सेम वही है, glucose का structure formula, oxidation in presence of nitric acid, तो हमें सैकेरिक एसिड प्राप्त होता है। देखो ब्रोमीन वाटर के साथ रिएक्ट करने पर केवल यहाँ पर एक ही एसिड ग्रुप आ रहा था, लेकिन जब हम नाइट्रिक एसिड के साथ करते हैं तो यहाँ पर भी क्या प्राप्त हो जाता है, हमें एसिडिक रेडिकल प्राप्त हो जाता है या एसिडिक ग्रुप आ जाता है यहाँ पे फंक्शनल ग्रुप। तो दो एसिडिक ग्रुप या दो एसिड के फंक्शनल ग्रुप आ गए तो C O H single bond C H H का whole four C O O H, इसको हम क्या बोल देते हैं, सैकेरिक एसिड। उसी प्रकार ग्लूकोनिक एसिड जो बी are to water से हमें प्राप्त हुआ था glucose की रिएक्ट करने पर, तो इसका ऑक्सीडेशन भी जब हम नाइट्रिक एसिड के साथ करते हैं तो हमें सैकेरिक एसिड प्राप्त होता है। तो दो तरीके से पूछा जा सकता है कि क्या होता है जब glucose की अभिक्रिया नाइट्रिक एसिड के साथ की जाती है या glucose का नाइट्रिक एसिड की प्रेजेंस में ऑक्सीडेशन किया जाता है तो सैकेरिक एसिड प्राप्त होता है। या क्या होता है जब ग्लूकोनिक एसिड, ग्लूकोनिक एसिड हमें कब प्राप्त हुआ था, जब हमने glucose की अभिक्रिया बी are to water से की थी। तो ग्लूकोनिक एसिड की अभिक्रिया भी जब हम नाइट्रिक एसिड के साथ करते हैं और ऑक्सीडेशन कर देते हैं तो हमें फिर क्या प्राप्त होती है, सैकेरिक एसिड। तो इससे बहुत सारे क्वेश्चन बन रहे हैं, आप अच्छे से क्लियर कर लेंगे, मुझे पूरा विश्वास है। बाकी इससे रिलेटेड और जो फिशर स्ट्रक्चर है, डी फॉर्म क्या होता है, एल फॉर्म क्या होता है, वो हम अगली क्लास में बात करेंगे। यहाँ पे प्रोटीन कभी-कभी आपको पूछ लिया जाएगा, बायोलॉजी वालों के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रोटीन शब्द ग्रीक वर्ड प्रोटियस से मिलकर बना है, जिसका मीनिंग होता है वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत महत्वपूर्ण, या प्राइमरी, यानी कि जो हमारे शरीर के लिए क्या होते हैं, प्राथमिक होते हैं या महत्वपूर्ण होते हैं, वही क्या कहलाते हैं, प्रोटीन कहलाते हैं। प्रोटीन दूध, पनीर, दाल, मूंगफली में पाया जाता है। यहाँ पे प्रोटीन में एमिनो एसिड, यानी कि एमिनो एसिड आपको जरूरी है ये पढ़ना। एमिनो एसिड मतलब कि जिसमें एक एमीन ग्रुप होता है और एक एसिड ग्रुप होता है, यानी कि R C H N H two C O H, ये इसका क्या है आपका स्ट्रक्चर फॉर्मूला है। एमिनो एसिड किसे बोलेंगे? इसमें एक एमीन ग्रुप होगा और एक एसिड ग्रुप होगा। अब यहाँ पर क्या होता है कि यहाँ पे आप देख सकते हैं ज्विटर आयन बनते हैं। जब हम ये एमिनो एसिड है, हमने इसको खोल दिया है एसिडिक ग्रुप को C double bond O H के रूप में, और R C H N H two amine group ऐसी रहा आपका। अब यहाँ पे क्या हुआ, आर ये जो एच है, ये एच यहाँ जाकर अमोनिया के रूप में, अमोनियम आयन के रूप में एन एच थ्री प्लस के रूप में बना लिया इसने, अमोनिया पर प्लस लग गया है और इधर C double bond O negative आ गया है। तो इस प्रकार ये आयनों के रूप में टूट गया है, नीचे एन एच थ्री प्लस और ऊपर ओ माइनस, तो इस प्रकार का आयन ज्विटर आयन कहलाता है। पेप्टाइड बॉन्ड किसे कहते हैं हम? यहाँ पर जो बॉन्ड बनना है इस सीओ के बीच और इस N H N H two को हम एन एच एच के रूप में लिख सकते हैं। तो सी डबल बॉन्ड ओ और एन एच के बीच जो बॉन्ड बनता है उसको हम क्या बोलते हैं? पेप्टाइड बॉन्ड बनते हैं। तो इसको हम पेप्टाइड बॉन्ड के नाम से जानते हैं। ये कंपटीशन एग्जाम में भी आपको पूछा जाता है पेप्टाइड बॉन्ड, ज्विटर आयन। तो आज की क्लास में इतना ही, आगे हम अच्छे से कंटिन्यू करेंगे। मुझे विश्वास है कि आप इसको अच्छे से नोट्स बना लेंगे अपना, और स्कूल खुलने पर आपकी नोटबुक जब चेक होंगी तो ये आपका देखा जाएगा। Thank you.